आए अब देखते हैं कि किस तरह की रिपोर्ट्स बन सकती हैं और बनाते हैं। Types of reports. Unqualified clean report कि जिसमें कोई मिस्टेक नहीं है, कंपनी के सारी चीज़ें ठीक हैं और वो हैप्पी हैं, खुश हैं कि भाई हमने सही किया है काम, तो अनक्वालिफाइड रिपोर्ट जो है वो clean report. Except for qualification, exceptional report, यानी आप अनक्वालिफाइड रिपोर्ट तो दे रहे हैं लेकिन किसी स्टेज पर, किसी भी जगह पर आप समझते हैं कुछ चीज़ हाईलाइट करना चाह रहे हैं तो उसके लिए फिर आप एक एक्सेप्शनल पैराग्राफ उसमें डाल देंगे ताकि मैनेजमेंट जो है और जो रीडर्स हैं उनको भी पता चले कि this is something special. Adverse report ये है जिसको हम कहते हैं क्वालिफाइड, जिसमें आप उस सारा नेगेटिव जो चीज़ें हैं। अब ये मैं आपको लेटर बताऊंगा डिटेल में इसकी कि एडवर्स में क्या कहते हैं। डिस्क्लेमर रिपोर्ट, किसी एरिया को कहते हैं जी कि हमने ये ऑडिट ही नहीं की, डिस्क्लेम कर लेते। मसलन देखिए, रिक्वायरमेंट है कि कंपनी को अपना फिक्स्ड एसेट्स का एक रजिस्टर मेंटेन करना है। जितने भी फिक्स्ड एसेट्स वो इक्विपमेंट के हैं, ऑफिस के हैं, कहीं के भी हैं, फैक्ट्री के हैं, सारे इक्विपमेंट्स का एक रजिस्टर मेंटेन करना पड़ता है। कब ख़रीदे गए, कितने में ख़रीदे गए, डेप्रिसिएशन कितनी है, कितनी एडजस्टमेंट उसमें हुई है, कितनी चेंज आई है, सारा डिटेल होती है। और अनफॉर्चुनेटली ये रजिस्टर हार्डली कोई कंपनी मेंटेन कर, तो अगर उन्होंने उसको वेरीफाई नहीं किया है वहाँ से, तो वो कह सकता है कि ये जो है हमने एरिया कवर नहीं किया, डिस्क्लेमर कि हमने कंपनी का फिक्स्ड एसेट रजिस्टर को चेक नहीं किया है। Unqualified opinion, the financial statements give a true and fair view of the state of company's affair as on such and such date and profit and loss of the year then ended. यानी आप यूँ कह लें कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जितनी भी हैं, जितनी भी आप बना रहे हैं, चाहे तो नॉर्मल है ही ना, लेकिन नोट्स टू the accounts और के साथ जो एक्सप्लेनेशंस हैं उन सब के बारे में अगर वो समझता है कि ये ठीक है बिल्कुल, तो वो फिर अनक्वालिफाइड ओपिनियन मेंशन कर। The company financial statements have been prepared in accordance to the FIRS and adopted generally accepted accounting principle. That is very important. देखिए, जनरली एक्सेप्टेड प्रिंसिपल्स में बेसिक चीज़ मैं बताता हूँ कि एक है कॉस्ट कॉन्सेप्ट, यानी अकाउंटिंग में कोई भी चीज़ आप ला रहे हैं तो उसको मॉनेटरी टर्म्स में लेकर आएँ और मॉनेटरी टर्म्स में भी जो कॉस्ट इंकर हो रही उसको रिकॉर्ड करें। ये नहीं कि आप उसको थोड़ा बढ़ा चढ़ा कर लिख लेंगे, नो। और उसके लिए बाकायदा आपके पास डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होना चाहिए, कोई ना कोई डॉक्यूमेंट्स। देखिए, आप एक मशीन इंपोर्ट कर रहे हैं तो इंपोर्ट के जितने भी डॉक्यूमेंट्स सारे उसके साथ अटैच हों।
वो वेरीफाई तभी करेगा जब पूरे डॉक्यूमेंटेशन यानी पूरी ट्रेल देखता है कि आपने जो बैलेंस शीट में एक आइटम दिखाई हुई है ये कैसे पहुंची है यहाँ और इसके बैक बैक में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं, सारे देखने। The financial statement have been prepared in accordance with the requirements of the company's ordinance. अब ये कंपनी ऑर्डिनेंस है या कंपनीज लॉ है, इसमें चेंजेस होती रही हैं, तो ऑडिटर जो है वो नॉर्मली मेंशन करता है कि किस ऑर्डिनेंस या किस एक्ट के तहत, आजकल दो हज़ार सतारह चल रहा है, तो वो मेंशन करेगा कि हमने जो ऑडिट किया है वो इस कंपनी ऑर्डिनेंस के मुताबिक हमने check. Except for qualification, express an opinion on the financial statement except of repercussion stemming from condition that must be disclosed. As I said, अगर वो समझता है कि हमने हमें एक चीज़ नहीं देखी गई है और नहीं दिखाई गई है, तो वो अपनी बता देगा कि इस एरिया को हमने टच नहीं किया। Limitation of audit scope, failure to obtain reasonable object and verifiable evidence. ये सब चीज़ें जो है ना बाकायदा ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स हैं और स्टैंडर्ड्स में है। फॉर एग्जांपल ये जो वेरीफाइबल एविडेंस है, एविडेंस ज़रूरी है, डॉक्यूमेंटेशन की अपनी जगह ठीक है, लेकिन फिजिकल भी चेक करें, यानी ये भी ज़रूरी है कि वो फिजिकल भी जाके चेक, ये नहीं है कि सिर्फ डॉक्यूमेंट की हद तक ही देखेगा वो, नहीं, वो कई तरीके हैं एविडेंस को देखने के, लेकिन जैसे मैंने कहा ना कि वेरीफाइबल एविडेंस ज़रूरी है। डिसएग्रीमेंट विद द मैनेजमेंट, किसी वजह से मैनेजमेंट के साथ डिसएग्रीमेंट, वो नहीं, हम मैं हम मैं कहता हूँ कि जिसको इस तरह से एंट्री होनी चाहिए थी, मैनेजमेंट कहती कि नहीं ऐसी रहने दें, तो अगर आपका कोई डिसएग्रीमेंट है तो भी एक प्रॉब्लम हो जाएगी, आपकी रिपोर्ट जो है ना वो exceptional. We have not received all the information and explanation we required for our. अगर आपको पूरी तरह से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं की गई है तो भी आप अपना रिपोर्ट में मेंशन कर। यूजुअली होता ही यही है कि जैसे मैंने कहा कि सारा कुछ आप लिख कर करते हैं, ज़बानी कुछ नहीं होता। अगर ज़बानी करोगे तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है। क्यों कि आपको अपनी ऑडिट फाइल के लिए प्रॉपर फॉर्म बनाने पड़ेंगे। बाकायदा नॉर्मली अब तो कंप्यूटर का दौर है तो सारी टेम्पलेट्स होती हैं, उसमें आप एंट्री डाल देते हैं कि ये ये चीज़ चाहिए और उसके आगे फिर ये बताते हैं कब मिली, कैसे मिली, कितनी मिली, उसमें कोई प्रॉब्लम है, तो ये सारा ट्रेल जो है ना आपको रखना पड़ता है। इस उसकी रीज़न है कि अल्टीमेटली आपने जो ऑडिट रिपोर्ट बनाई है, एनुअल हमारा जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स इंस्टीट्यूट है वो ऑडिटर्स की कंपनीज, ऑडिटर्स का भी रिव्यू करता है।
देखता है कि जी आपने जो ऑडिट किए हैं वो वाकई ठीक किए हैं कि नहीं किए। इसलिए आपको डॉक्यूमेंट्री एविडेंस रखना पड़ता है कि हमने कैसे ऑडिट किया है, जो प्लान आपने बनाया आपने अकॉर्डिंग लेके आपने क्या क्या चेक किए हैं। होता नॉर्मली ये है कि आप जो स्टाफ आता है ना ऑडिट करने के लिए, ऑडिट डिपार्टमेंट से, ऑडिट फर्म से, उनको एलोकेट कर दिया जाता है कि आपने एसेट्स को वेरीफाई करना है, आपने लाइबिलिटी को वेरीफाई करना है, आपने रेवेन्यू को वेरीफाई करना है और आपने एक्सपेंसेस को वेरीफाई। ये सारी डिटेल्स उनको दी गई होती है और वो अकॉर्डिंगली उस फॉर्मेट में एंट्रियाँ डालते चले जाते हैं और प्रॉपर रिकॉर्ड कीपिंग करते हैं। Adverse opinion in cases where financial statements are not prepared in accordance to with the accepted accounting principle. Renowned है ये चीज़ के अकाउंटिंग जो प्रिंसिपल हैं इनके मुताबिक ही आप बनाएंगे तो फिर तो एक्सेप्टेबल है, अदरवाइज़ नहीं। देखिए स्टैंडर्ड्स हैं, बहुत सारे स्टैंडर्ड हैं अकाउंटिंग के भी, इसी तरह स्टैंडर्ड्स हैं ऑडिट के। तो we should follow the accounting principle as well as the audit principle. Has material effect on the fair presentation of the statement if the client is not prepared to amend the account so required. आप कहते हैं जी ये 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 चेंज करके लाएं, फिर हम इसको ऑडिट करेंगे, फिर देखेंगे। आप नहीं करने के लिए तैयार तो वो फिर आपको एडवर्स ओपिनियन दे। और मैं आपको बताऊं कि ये जो एडवर्स ओपिनियन है ये बड़ी ही सीरियस होती है। मैं आपको एक रिपोर्ट का बता देता हूँ। I got a report जो एडवर्स थी, उसमें बारह ऑब्जेक्शन लगाए हुए। अब जो ऑब्जेक्शन ऑडिटर रेज करता है, डायरेक्टर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनको एड्रेस करे, उनको सेटिस्फाई करे। अगर वो सेटिस्फाई नहीं होते हैं तो वो रिपोर्ट एडवर्स बन जाएगी। और उसमें मैं एग्जांपल बता देता हूँ, जैसे मैंने अभी कहा कि फिक्स्ड एसेट रजिस्टर मेंटेन किया जाता है। अब वो मेंटेन नहीं हुआ, नहीं देखा दिखाया गया ऑडिटर को, तो वो इस पर ही जो है ना झगड़ा हो गया उनका आपस में कि जी नहीं आप दिखाएं हमें, अगर नहीं दिखाएंगे तो हम रिपोर्ट में लिख देंगे। तो क्वेश्चन ये है कि वो जो रेज़ करते हैं ऑब्जेक्शंस जो कि आपने अकॉर्डिंगली नहीं की हुई अकाउंटिंग, तो फिर उनको एक्सप्लेन तो करना पड़ता है। ये डायरेक्टर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो एक्सप्लेन करे उन ऑब्जेक्शंस को। अदरवाइज़ अगर एडवर्स रिपोर्ट आ गई तो it has a repercussion और इसमें बहुत सारे इश्यूज खड़े हो जाते हैं। वेरी फ्यू आप देखेंगे कि एडवर्स रिपोर्ट आपको मिलेंगी, नॉर्मली वो क्लीन रिपोर्ट ही देते हैं। और उसकी रीज़न क्या हो सकती है, मे बी because के वो थोड़ा सा लाइट रखते हों, लेकिन जो क्यू सी आर की ऑडिट फर्म्स हैं, क्यू सी आर जो क्वालिटी को कंट्रोल रिव्यू करती हैं, वहाँ पर ये पॉसिबल नहीं है। अगर एडवर्स रिपोर्ट है तो वो एडवर्स ही आए।
Disclaimer of opinion is a statement of inability to express the opinion, unable to form an opinion about the financial. कहेंगे जी हम नहीं ओपिनियन फॉर्म कर सकते बिकॉज ऑफ दिस रीज़न. वो रीजंस नॉर्मली वो रिपोर्ट करते हैं, लिखते हैं। तो that is one thing. Audit requires a letter of representation from the directors और द मैनेजमेंट लेटर, दोनों नाम लिखे जाते हैं, रिप्रेजेंटेशन लेटर भी कहते हैं और मैनेजमेंट लेटर। ऑडिटर जो है, ज़ाहिर है हंड्रेड परसेंट तो सही चीज़ें कहीं भी आपको शायद मिले, लेकिन जो चीज़ें आप समझते हैं कि माइल्ड हैं, ज़्यादा सीरियस नहीं हैं, तो आप एक रिपोर्ट लेटर बनाते हैं। हालांकि लेटर तो मैनेजमेंट बना रही है, लेकिन बनाते हैं वो ऑडिटर की बेस, जो ऑडिटर बता रहा है, और वो फिर मैनेजमेंट उनसे मैनेजमेंट से साइन करवा कर अपनी फाइल में लगा दे। उसकी रीज़न कि देखिए कल को कोई चीज़ आती है कहीं पर, तो वो तो कहते हैं हमने तो बताया था, देखें इन्होंने लिख कर और कहा था हम ठीक कर लेंगे। तो ये जो लेटर है ये बनाता तो बेसिकली लिखता तो ऑडिटर ही है, लेकिन होता है मैनेजमेंट की तरफ से, मैनेजमेंट उसको ओन करती और मैनेजमेंट ही साइन करके देती। ऑडिटर के कंपनी के लेटर हेड पर नहीं होता, मैनेजमेंट के लेटर। तो that is a very important document कि इन केस यू फाइंड कि जी ये जो चीज़ हम जो ऑडिट किया है इसमें ये ये चीज़ें रह गई हैं जो वो दे प्रॉमिस के जी हम आइंदा ठीक कर लेंगे, तो वो लेटर अपने पास वो महफूज करते हैं। और जब नेक्स्ट टाइम आते हैं तो दे मेक श्योर कि जी जो आपने प्रोमिस किए थे कहीं कहाँ किस हद तक आपने उसको प्रूव किया है। Only then they give a clean report. Audit is a review of code of conduct. अच्छा, क्वालिफिकेशन में कहता है if there is a problem of going concern, ये मैं ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा कि गोइंग कंसर्न की प्रॉब्लम क्या है। कि अगर आप समझते हैं कि आपकी कंपनी जो है वो आने वाले कुछ दिनों तक या कुछ महीनों तक या कुछ मे बी ईयर तो कंटिन्यू नहीं कर पाएगी due to this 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 reason, वो रीज़न मैं बाद में बताता हूँ, तो आप फिर गोइंग कंसर्न की एग्जाम्पशन लगा लगा देंगे कुछ। तो उस वक्त क्या होगा, जब गोइंग कंसर्न की आपको लगाएंगे उसमें तो फिर प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि इसका मतलब ये है कि ऑनवर्ड इस बिज़नेस के साथ और कोई बिजनेस लोग करना नहीं चाहिए, इसलिए कि it's not going to continue. तो that's a very serious objection. Auditors review of code of corporate governance, ये भी पार्ट अब ऑडिटर का बना दिया गया, उसकी ड्यूटी में शामिल कर दिया है कि जो code of corporate governance board of directors ने लिखे हैं रिपोर्ट में, उनको ऑडिट ऑडिटर रिव्यू करे और उसके ऊपर अपनी ओपिनियन दे। हालांकि ये ऑडिट नहीं है ऐसा, लेकिन कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस पर उनसे रिव्यू मांगा जाता है और वो बताएंगे कि जी इन्होंने जो कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस हैं उनको कहाँ कहाँ कैसे कैसे फॉलो, अगर नहीं फॉलो किया है तो they have to mention. Normally एक पेज ही होता है, उसमें वो बता देते हैं, क्योंकि कोड ऑफ गवर्नेंस में पॉइंट्स हैं one two three four five, तकरीबन 23 24 पॉइंट्स बनते हैं। वो हर पॉइंट्स को देखते हैं, पढ़ते हैं और अगर वो समझते हैं कि इन्होंने कोड ऑफ गवर्नेंस के मुताबिक अकाउंट्स बनाए हैं तो फिर वो उसको अप्रूव कर देते हैं और अपना रिव्यू दे देते हैं। ये भी ऑडिटर, ये रिपोर्ट नहीं है, याद रखो, ओपिनियन नहीं है, ये सिर्फ अलग से एक चीज़ है। अब देखिए इसमें the communication with those charged with the governance should be reviewed as a crucial reporting out of the audit. It also manage to inform if it also allow it, uh, it allows the management to inform of uh, in, uh, significant matter. जो देखिए छोटी मोटी चीज़ें तो आप इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन अगर सिग्निफिकेंट है, मटीरियल है, उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। Arising from the audit process and allow management to the chance to respond to the auditors regarding these matters and to take action to improve the accounting and financial reporting functions of the entity. मतलब वो उनको अलाउ करते हैं, देखें जी ये ये आपकी चीज़ें ठीक नहीं है, आप बताएं कैसे ठीक करनी है, और जब तक आप ठीक नहीं करते आप रिपोर्ट नहीं देते। अब ये भी है कि रिपोर्ट बन जाती है, उसको साइन होना है तो ये है, लेकिन वो इंतज़ार कर रहे होते हैं कि अगर कोई ऐसी चीज़ रह गई है जो हमने पूछी थी और उन्होंने नहीं बताई तो आप ऑडिट रिपोर्ट को होल्ड कर सकते हैं। और वैसे भी ये है कि ऑडिट जो है वो जब तक सारी चीज़ें ऑडिटर का देखें उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कल को ऑडिटर्स भी जो है ना वो पकड़ा जाता है। बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां जो फेल हुई हैं उसमें ऑडिटर्स को भी कम, पूरी की पूरी ऑडिट फर्म जो है, वर्ल्ड वाइड ऑडिट फर्म जो थी उसको ख़त्म कर दिया बिकॉज वो मिल गए। इसको हम कहते हैं कोल्यूजन। अगर आप मैनेजमेंट के साथ मिलकर कोई फ्रॉड करते हैं या गलत रिपोर्ट पेश करते हैं तो ऑडिटर इज़ इक्वली रिस्पॉन्सिबल और उनको भी सज़ा दी गई है। तो इसलिए ऑडिटर जो है वो बड़ा सेफ प्ले करता है, अपनी पोजीशन को बचाए रखता है, हर हाल में बचाना है, लेकिन अगर उसने ऑडिट भी तो करना है, उसको फीस भी तो मिलनी है, लेकिन इन द सेम केस आपको उसको अपने आप को भी safe guard. That is how these reports are. Thank you very much.